Shrimad Home Remedies में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि नींबू से किस तरह से कुदृष्टि उतारी जाती है। देखिए, पहले तो हम आपको नींबू का महत्व बता देते हैं। नींबू से कुदृष्टि उतारते समय उसके सूक्ष्म रजोगुनी वायु सदृश स्पंदनों को गति प्राप्त होने से ये स्पंदन व्यक्ति पर आए रजतमात्मक आवरण को अपनी ओर आकर्षित करके उन्हें घनीभूत करके रख देते हैं। अभी कुदृष्टि उतारने में नींबू का उपयोग कैसे करना है वो हम आपको बताते हैं। कुदृष्टि उतारने के लिए साधारण नींबू ही लेना चाहिए, रेखा वाले नींबू का उपयोग मत कीजिएगा। धारी वाले नींबू पहचानने की जो पद्धति है उसका डिफरेंट है। धारी वाले नींबू के एक और एक रेखा ऊपर से नीचे की ओर स्पष्ट दिखाई देती है। कभी कभी ये रेखा दोनों ओर होती है। करनी करते समय इसी धारी वाले नींबू का उपयोग किया जाता है, करनी करते समय, क्योंकि धारी वाले नींबू में रजतमात्मक ऊर्जा वायुमंडल में प्रक्षेपित करने की क्षमता साधारण नींबू की तुलना में अधिक होती है। अभी हम कुदृष्टि उतारने की पद्धति आपको बताने जा रहे हैं। दोनों हाथों में नींबू लेकर उससे कुदृष्टिग्रस्त व्यक्ति के पैर से सिर तक दक्षिणावर्त दिशा में पूर्ण गोलाकार घुमाना चाहिए। दक्षिणावर्त मतलब क्लॉकवाइज यूं। दोनों हाथों में नींबू लेकर पैर से सिर तक, मतलब ये पूरा सर्कल वहां पे आ जाना चाहिए, पांव से लेकर सिर तक। गोलाकार घुमाने के पश्चात नींबू को अंगारे पर जला देना चाहिए अथवा बहते जल में प्रवाहित कर देना चाहिए। नींबू पानी में विसर्जित करने की अपेक्षा जला देना ज़्यादा अच्छा होता है। <coughs> एक्चुअली नींबू पानी में विसर्जित करने पर उसमें खींचे गए स्पंदन पानी में समाविष्ट होने में अधिक समय लगता है और इस बीच की जो समय है, कालावधि में अनिष्ट शक्ति उसमें विद्यमान शक्ति का दुरुपयोग पुनः किसी जीव पर करनी करने के लिए कर सकती है। परंतु नींबू जला देने से उसमें विद्यमान रजतमात्मक स्पंदन शीघ्र नष्ट हो जाते हैं। तो ये नींबू की पद्धति हमने आपको बताया। तो धन्यवाद। आप हमारे चैनल में सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।